गाईज साम का समय है सूर्यास्त होने को है और मैं अपने बैक्याड फर्म हाउस में इस समय हूँ और यहां पर देखिए धान की किस तरह से रुपाई निराई सब कुछ हो चुका है और धान की खेती कैसे देखिए लहला आ रहे हैं गाउं में बिल्कुल हरा भरा नजर आ रह रहे हैं ललाहाते खेत तो अभी बारी सो रही है इसलिए पौदे कापी खुस हैं और अभी मैं चलती हमें किचन गार्डन में और वहां लगी है सबजी हां तो उनको मैं करूंगी हार्वेश तो यहां पर देखिये लगी हैं काद्दू तो इसका दूख को मैं हार्वेस्ट करूंगी तो देखिए इसका साइच सही है दो केजी के लगवग है और यहां ही देखिए लगा हुआ है तो अभी बिल्कुर हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है क्योंकि अगर मैं छोड़ देती हूं तो ज्यादा पक जाएगा तो ज्यादे पका हुआ सब्जी स्वाधिश्ट नहीं बनती है और यहां पे लगे हुए है घीया तो अभी छोटा है इसलिए इसको हर्वेस्ट नहीं करूंगी और प्रादा हो यहां भी लगा हुआ है तो देखिए यहां भी लगा हुआ है तो अभी कुछ दिनों के बाद इसकी होगी है विश्टी थोड़ा बढ़ जाए गया तो और चोटे-चोटे बढ़्स लगते जा रहे हैं मेल फूल आजकल जादे न जारा रहे हैं फिमेल कम है कुछ खात पानी जब देंगे इसमें लिक्वीट फटीलाजर मस्टरड केक लिक्वीट फटीलाजर इसमें देंगे इसमें फिमेल फूल आने लगेंगे तो कई लिखे इस तरह से लगे हुए हैं छोटे-छोटे तो यह सुख से गया है तो इस तहरा से कुछ सुख गया है और नए भी बट्स आ रहे हैं लेकिन कम है तो कदू में बट्स तो काफी लगें लेकिन बारिस की वज़र से सब गल गया तो यह जो पहले के लगे हुए थे तो वो हार्विस्टिंग के लिए तैयार है तो उसको मैं यहां कर लोती हूं हार्विस्ट तो देखी यहां पर यह रही मारी टोकरी और यह रहा पंपकिन तो इसको यहां से मैं कर दूंगी कटिन इसकी तो हो गया देखी हार्विस्ट तो साइज अच्छा है दो केजी के लगभग है यहां भी लगा हुआ है तो यह तो कम है वन केजी से थोड़ा उपर होगा इसको भी मैंने हार्विस्ट कर लिए तो अभी मेरे पास दो थे दोनों को हमने हार्विस्ट कर लिए और यहां देखी लगे हैं हमने लगाए लेमन ग्रास तो यहां से मैं थोड़ी ले लूंगी पतियों को तो इसका चाय बनाती हूँ प्योर इसको स्थी पुगाल के आदस पतियां पुगाल के दो कप चाय त्यार हो जाता है तो इसमें आदस पति में ले लूंगी दो कप चाय के लिए तो इसका जो बेनफिट है इसमें विटामिन यह परियाप्त मात्रा में है इसके आलामा भी काफी कुछ इसमें होता है तो इससे अगर इसको यूज करते हैं तो विटामिने की कमी पूरी हो जाती है तो हमने ले लिए और यहां देखे लगे है वावा तो कैसे देखे प्रोटिंग प्लावरिंग जब हो रहा इसमें इसके पहले भी लगा हुआ था लेकिन पच्छुआ हवा की वजह से सारे जड़ गए अभी भी सभी डालियों में लगे हुए हैं तो यह बारो माशी है तो फिर इसमें देखे आने लगें नई तो पिछली बार का था वो अब तक पक गया होते हैं लकिन पच्छुआ हवा चलने के उज़़े से सारे जड़ गएं तो देखे फिर निकल आए नहें नहें तो आएं आएं तो काफी लगे हैं बस दो साल दो महीने यह पुराना है तो आपको कैसा लगा वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कामेंट करना ना भूलें थैंक यू पर वाचीं ओके शीयू